हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का shiksha4naukari में। इस वीडियो लेक्चर में हम लोग देखने वाले हैं utet 2023 के लिए आंसर की देखेंगे, जिसमें आज हम लोग साइंस के पेपर को देखने वाले हैं। जो साइंस का पेपर आपका हुआ था, Science PAPER 2 के लिए आंसर की हम देखेंगे। 29 ऑफ सितंबर में जो आपका पेपर हुआ है 2023 में, उसके लिए आंसर की चल रही है Paper 2 के लिए। प्रीवियस भी हम काफ़ी सारी आंसर की डिस्कस कर चुके हैं, लिंक आपका आई सेक्शन में मिल जाएगा। इसमें हम सीडीपी भी डिस्कस कर चुके हैं CTET Paper 2 के लिए, ईवीएस और सीडीपी पेपर 1, ये सारी आंसर की हम डिस्कस कर चुके हैं। एसएसटी के लिए भी डिस्कस कर चुके हैं। तो स्टार्ट करते हैं हम साइंस के क्वेश्चन के साथ में। क्वेश्चन नंबर 121 यहाँ है हमारे सामने। निम्न में से कौन सा जड़ों का समूह है? Which one of the following is a group of roots. Roots का ग्रुप आपको बताना था। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पर radish, turmeric and sweet potato इसका राइट आंसर है। मूली, हल्दी और शकरकंद, C is the right answer. Question 122, सरसों के पौधे का कौन सा भाग खाने योग्य होता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बीज और पत्तियां जो होती हैं, सीड्स एंड लीव्स जो होती हैं वो खाने योग्य पार्ट होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 123, कोई व्यक्ति अवरुद्ध विकास, चेहरे की सूजन, बालों के मलिनीकरण एवं त्वचा रोगों से ग्रस्त है तो उसके भोजन में डैश किस चीज़ की कमी हो सकती है? प्रोटीन की, वसा की, विटामिन्स की या फिर मिनरल्स की। तो राइट आंसर है 123 के लिए ऑप्शन नंबर सी, विटामिन्स की वजह से वो लैक कर रहा है ग्रोथ में, swelling of face, discolour of hairs, तो विटामिन्स कम हो गए शरीर में इसके, तो option number C is the right answer. Question आता है 124, the metal which is stored in kerosene is phosphorus, magnesium, manganese या फिर सोडियम। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना होता है भाई, किस धातु को केरोसिन में संरक्षित रखा जाता है। इस प्रकार का क्वेश्चन मैं ऑलरेडी आपको करा चुका हूँ। ऑप्शन नंबर डी, सोडियम जो होता है ना, उसको हम केरोसिन ऑयल में डुबो कर रखते हैं क्योंकि वायु के संपर्क में आने से, कॉन्टैक्ट में आने से वो क्या करता है, ज्वलनशील हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 125 आता है भाई, निम्न में से कौन सी अधातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाती है? Which of the following non metal exist in liquid state at room temperature? Bromine, phosphorus, mercury या फिर सल्फर। तो राइट आंसर है 125 के लिए ऑप्शन नंबर ए, ब्रोमीन इसका करेक्ट आंसर है। Option A is the right answer. Next question आप बढ़ेंगे भाई 126 के लिए, तांबे और जस्ते की मिश्र धातु होती है। The alloy of copper and zinc is bronze, brass, German silver या फिर स्टेनलेस स्टील। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो ब्रास होती है, पीतल जो है किस चीज़ का मिश्र धातु है, लोहे और तांबे को मिलाकर बनाया जाता है। नेक्स्ट, मछली के शरीर पर शल्क का प्राथमिक कार्य होता है। द प्रारंभिक function of scales on fish. Fish के ऊपर जो स्केल्स होते हैं, शल्क होते हैं, उसका क्या कार्य होता है? उनको श्वसन में सहायता करने के लिए नहीं, यहाँ पर गिल्स का प्रयोग करते हैं श्वसन के लिए, तो उनकी रक्षा करने के लिए, protect themselves. Option number D is the right answer. बात क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 128, Sunken stomata are present in, run धसे रंध्र उपस्थित होते हैं, जिसको हम बोलते हैं सनकन स्टोमेटा। किस चीज़ में होते हैं? जलीय पौधों में होते हैं, एपीफाइट्स में होते हैं, अधिपादप में होते हैं, मरुभृत पौधों में होते हैं या समुद्रभृत पौधों में होते हैं। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जेरोफाइट्स, जिसको हम बोलते हैं मरुद्भृत पौधे होते हैं, उनमें हमारे सनकन स्टोमेटा पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 128 के लिए right answer option number C. ध्वनि का तारत्व निर्धारित होता है, pitch of sound is determined by its frequency, speed, amplitude या फिर लाउडनेस। तो option number A is the right answer. ध्वनि का तारत्व यानी कि साउंड, पिच ऑफ साउंड आवृत्ति से होती है भाई, आवृत्ति यानी कि frequency. Option number A is the right answer. Next, ball bearing एक ऐसी युक्ति है जो परिवर्तित करती है। Ball bearing is a device which is used usually to convert. Right answer है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 130 के लिए ऑप्शन नंबर सी, सर्पी घर्षण को लोटनिक घर्षण में यानी कि sliding friction into rolling friction. Option C is the right answer. Next आता है भाई क्वेश्चन नंबर 131। अब क्वेश्चन 131 क्या बोलता है भाई, किसी चालक को आवेशित किया जाता है, charging of a conductor can be done by, किसके थ्रू की जाती है? 131 का right answer option number A, घर्षण के द्वारा, चालन के द्वारा या प्रेरण के द्वारा। फ्रिक्शन, कंडक्शन और इंडक्शन तीनों के द्वारा किया जाता है। Option number A is the right answer. जब किसी चुंबक को लंबाई के अनुप्रस्थ तल पर दो बराबर भागों में काटा जाता है तो इसकी ध्रुव प्रबलता डैश रहती है तथा चुंबकीय आघूर्ण डैश रहता है। क्या आएगा यहाँ पर? Option number A is the right answer है, बिल्कुल अपरिवर्तित रहता है भाई और आधा हो जाता है, अनचेंज्ड एंड हाफ। 132 के लिए right answer option number A. आकाशीय बिजली चमकने के दौरान डैश होती है, क्या चीज़ होती है भाई? During the lightning actually dash take place, electric discharge, electric charging, electric charge accumulation या ऑल ऑफ these. तो option number D is the right answer. देखो आकाशीय बिजली जब चमकती है तो तीनों प्रोसेस ही इंक्लूड होते हैं, इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज, इलेक्ट्रिक चार्जिंग भी होती है और इलेक्ट्रिक चार्ज एक्यूमुलेशन। तो option D all of these. Next question number आता है 134, सूक्ष्म जीव जो मृदा निर्माण में सहायक होते हैं, micro organism which helps in the formation of the soil, जीवाणु, विषाणु, शैवाल या इनमें से कोई नहीं। तो right answer option number A is the right answer. क्या हो गया भाई? बैक्टीरिया, बैक्टीरिया प्लस क्या होता है? फंगी, दोनों ही रेस्पॉन्सिबल होते हैं मृदा निर्माण के लिए। A is the right answer. Next question 135, निम्न में वैज्ञानिक विधि का पहला चरण कौन सा है? क्वेश्चन कराया था मैंने कई बार आप लोगों को, ये जो साइंस की मैराथन सीरीज थी उसमें मैंने क्वेश्चन कराया था भाई कि फर्स्ट स्टेप क्या होता है साइंटिफिक मेथड में। तो राइट आंसर है option number option number B is the right answer, making an observation. पहले हम क्या करेंगे भाई? अवलोकन करेंगे, चीज़ों को ऑब्जर्व करेंगे, उसके बाद परिकल्पना का निर्माण करेंगे। क्लियर है बात? तो 135 के लिए option number B, making an observation, अवलोकन करना 135 का। नेक्स्ट बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 136, हस्तसिद्ध क्रियाकलाप एवं परियोजना विज्ञान सीखने के अभिन्न अंग हैं। इन अधिगम अनुभवों का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? Hands on activity and project form an integral part of learning of science. The main objective of these learning experience is. तो 136 के लिए छात्रों के प्रायोगिक कौशल का मूल्यांकन, कीप द स्टूडेंट एंगेज, तो बी हटा दो यहाँ से। Maintaining discipline the lab, C भी हटा दो। To give opportunity to extended learning, option number D इसका यहाँ पर अभिष्ट उत्तर रहेगा। विस्तारित अधिगम का अवसर प्रदान कर रहे हो आप, क्या कर रहे हो? हैंड्स ऑन एक्टिविटी की बात हो रही है ना। देखो छात्रों के प्रायोगिक कौशल का मूल्यांकन आप हैंड्स ऑन एक्टिविटी से नहीं करोगे या प्रोजेक्ट से नहीं करोगे, मूल्यांकन नहीं है हो रहा है यहाँ पर, लर्निंग की बात हो रही है साइंस में। तो क्या होगा, एक अपॉर्चुनिटी देनी है बच्चे को जिससे बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा अधिगम कर पाए, उसको एक मौके मिले। हैंड्स ऑन एक्टिविटी यानी कि क्लास में अकेला बैठ के सीखने की बजाय वो इंडिविजुअल जाके चीज़ों को सीखे, ग्रुप मतलब क्लास में ग्रुप में बैठ के ना सीखने के बजाय हैंड्स ऑन एक्टिविटी और प्रोजेक्ट मेथड के थ्रू सीखे, सहयोग की भावना से। राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा 2005 के अनुसार अच्छी स्कूल विज्ञान शिक्षा निम्न के प्रति निष्ठ होना चाहिए। साइंस टीचर के प्रति, स्टूडेंट के, एनवायरनमेंट ऑफ द स्कूल या क्लासरूम, तो भैया छात्र के प्रति होना चाहिए। B is the right answer, B इसका राइट आंसर रहेगा स्टूडेंट के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 138, किस मानव अंग के अक्रिय होने की अवस्था में अपोहन का उपयोग किया जाता है, यानी कि डायलिसिस कौन से केस में आपको डायलिसिस किया जाता है, किस और ह्यूमन ऑर्गन का डायलिसिस होता है, हार्ट का, किडनी का, लीवर का, ब्रेन का। तो आसानी क्वेश्चन था यार, किडनी का यहाँ पर क्या किया जाता है, डायलिसिस किया जाता है, कि किडनी जब खराब हो जाती है तो डायलिसिस प्रोसेस यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 139 आ गया है और ये सेट हमारा ए चल रहा है, इस चीज़ को ध्यान रखना है, आप अपने अपने सेट से मैच कर लेना। सूर्य का प्रकाश, जल तथा वायु क्या है, प्राकृतिक वास है, जैविक घटक है, अजैविक है या फिर अनुकूलन है। तो बहुत आसान क्वेश्चन था, एबायोटिक कंपोनेंट है, option number C, abiotic component अजैविक घटक। और जैविक घटक कौन से होते हैं, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, जो जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं उनके लिए बायोटिक कंपोनेंट होता है। जो नॉन लिविंग होते हैं, सनलाइट हो गई, वाटर हो गई, एयर हो गई, ये सब एबायोटिक कंपोनेंट में आ गए। तो 139 का right answer option C. Next question 140, किस वस्तु का आकार, क्षमता या मात्रा निर्धारित करने की क्रिया कहलाती है, यूनिट कहलाती है, मेजरमेंट, डेंसिटी या फिर मोशन। इसको हम बोलते हैं नापना, यानी कि मेजरमेंट करना किसी भी चीज़ का। B is the right answer. Next question number 141, एक पिकोमीटर बराबर होता है। तो देखो यहाँ पर पिकोमीटर जो बराबर होता है, सही तो था ऑप्शन नंबर बी, हाँ, one picometre, one picometre is equal to ten to the power minus ten. Unit देखो किसमें पूछी गई है, सेंटीमीटर में पूछी गई है, तो यहाँ पर option number B right answer, ten to the power minus ten, one forty one का। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 142, किसी चालक तार में विद्युत धारा के प्रवाह की दिशा क्या होती है? तो भाई धनात्मक से ऋणात्मक की ओर होती है, निगेटिव सॉरी पॉजिटिव से निगेटिव की ओर। B is the right answer, 142 के लिए राइट आंसर बी। नेक्स्ट 143, निम्न में से कौन सा जल का शुद्धतम रूप है? बहुत आसान क्वेश्चन है, ये मैंने कराया हुआ भी है। प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ वाटर क्या है? River water, rain water, ground water, ocean water. तो वर्षा का पानी जो होता है वो सबसे प्योरेस्ट और शुद्धतम रूप होता है rain water. B is right answer 143 के लिए।
शीतल पेय में सनसनाहट के लिए कौन सी गैस उत्तरदायी होती है? Which gas is responsible for fizz in soft drinks, यानी जो कोल्ड ड्रिंक पीते हो, बोतल खोलते हो, उसमें फिज की आवाज़ आती है, वो किस गैस की वजह से होती है? तो राइट आंसर है option number C, C O two gas की वजह से होती है भाई। सी ओ टू गैस, इसको आप ध्यान रखो, कोल्ड ड्रिंक पीते रहते हो फिर भी पता होना चाहिए आप लोगों को, कार्बन डाइऑक्साइड गैस भरी होती है इसमें जो रिलीज होती है। नेक्स्ट बढ़ेंगे वही क्वेश्चन नंबर 145 पर। पैट बोतल तथा जार, पैट बोतल तथा जार आमतौर पर खाद्य पदार्थों के संग्रहण के लिए उपयोग किए जाते हैं। तो पैट की फुल फॉर्म बतानी है यहाँ पर। पैट की फुल फॉर्म होगी option number B, polyethylene tetraphthalate. तो option number B is the right answer, poly polyethylene terephthalate, option B is the right answer. Question number 146, एक काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है, इसको सिंपल लैंग्वेज में समझते हैं और फिर आंसर करते हैं। 146 के लिए बोला जा रहा है कि दो आइस क्यूब हैं, एक क्यूब ये है ए है, एक क्यूब बी है, दोनों को रेफ्रिजरेटर से बाहर निकाला गया है, इसको हमने क्या कर दिया, तोड़ दिया, क्रश कर दिया है, और ये क्यूब हमारी ऐसी के ऐसी है। तो जो तोड़ दी गई है वो आइस क्यूब जो तोड़ने के बाद जल्दी पिघल जाती है जो दूसरी वाली सॉलिड आइस क्यूब है उसके कंपेरिजन में। तो ये किस प्रकार का, नहीं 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 यार, ये क्वेश्चन क्या है, एक बार क्वेश्चन देख लेते हैं, मैंने आगे वाले क्वेश्चन को यहीं एक्सप्लेन कर दिया आपको। क्वेश्चन देखो 146 का यहाँ पर पूछा जा रहा है, food sample is taken in a test tube and added a small amount of sodium hydroxide मिलाई जाती है, 5 to 6 drop of copper sodium solution, और उसको शेक किया जाता है ट्यूब को, और इसमें कैसा कलर आता है भाई, ब्लूइश वॉयलेट कलर का सॉल्यूशन बन रहा है। तो किस चीज़ की प्रेजेंस है इसमें, कौन सा कंपोनेंट प्रेजेंट है, कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन या विटामिन ई? तो इसमें प्रेजेंट है भाई, राइट आंसर है 146 का option number C, protein component यहाँ पर प्रेजेंट है, C is the right answer भाई, मैंने पहले ही बता दिया आपको। नेक्स्ट, 200 ग्राम कच्चे चावल को 100 ग्राम साधारण नमक के साथ मिलाया जाता है, इन दोनों पदार्थों को अलग करने के लिए निम्न में से कौन सा सबसे अच्छा तरीका है? तो भाई सिंपल है, ड्राई है ना, चावल क्या है, सूखे हैं, मतलब कच्चे चावल हैं, और फिर उसमें क्या मिला दिया आपने, नमक मिला दिया, तो उसको आप कैसे अलग करोगे? सिंपल प्रोसेस था, छानने की प्रक्रिया के द्वारा, सीविंग जिसको हम बोलते हैं, ठीक है, सेडिमेंटेशन नहीं होता है यहाँ पर, सेडिमेंटेशन सॉइल में किया जाता है भाई, ठीक। Option number C is the right answer. Next बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 148 के साथ। Why are field visit important in science? विज्ञान में क्षेत्र भ्रमण का क्या महत्व है? कई बार इस तरीके के क्वेश्चन ईवीएस विज्ञान सभी में करा चुका हूँ। तो ये क्या करते हैं भाई, ये करेंगे भाई, it provides hands on experience to learner. Option number C बिल्कुल अभिष्ट उत्तर है इसका कि शिक्षार्थियों को व्यवहारिक अनुभव प्रदान करने का काम करते हैं क्षेत्र भ्रमण। तो 148 का option C correct. Next question number 149, अब आता है क्वेश्चन जो मैं आपको बता रहा था कि एक रेफ्रिजरेटर से दो क्यूब निकाली गई हैं, एक को क्रश कर दिया गया, तोड़ दिया गया है, एक एज it is है, तो ए क्यूब और बी क्यूब ये हो गया, तो ए क्यूब जो है जल्दी मेल्ट हो जाती है बी के कंपैरिजन में, ठीक है। तो ये किस वजह से होती है, तो इसमें कौन सी स्किल, कौन से कौशल प्रमोट हो रहा है बच्चे का, प्रेक्षण यानी कि ऑब्जर्वेशन कर रहा है बच्चा, प्रयोगात्मकता, हाइपोथेसाइजिंग या चरों का निर्माण। तो यह राइट आंसर है भाई ऑप्शन नंबर बी। इसमें एक्सपेरिमेंटेशन हो रहा है, B is the right answer, प्रयोगात्मक विधि है ये, बी करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 150 लास्ट रहेगा, which one of the following assessment strategies is most appropriate to assess the experimental skill of the student in science classroom. निम्नलिखित आकलन युक्तियों में से कौन सी युक्ति विज्ञान कक्षा में विद्यार्थियों के प्रायोगिक कौशल को आकलित करने के लिए सबसे अधिक उचित है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, प्रयोग अभिलेख जो है यानी कि प्रैक्टिकल रिकॉर्ड साइंस में सबसे ज़्यादा उचित है आकलन करने के लिए। तो 150 का right answer option number D. तो ये थे साइंस के हमारे 30 क्वेश्चन। कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं 30 में से, आंसर करके जरूर बता देना, यानी कि कमेंट डाउन कर देना, और कोई भी डाउट है तो भी आप कमेंट कर सकते हैं। सारे आंसर मैंने वेरीफाई किए हैं और प्रीवियस अगर वीडियोस नहीं देखी आंसर की कि UTET 2023 की, तो जाकर फटाफट चेक करो और कमेंट करके बताओ कि कितने आपके क्वेश्चन सही हो रहे हैं Science PAPER 2 पे। मिलेंगे आपसे एक और नई वीडियो में। Thank you for watching.